बच्चों जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर नंबर सिक्स है, है ना, इसका एनसीईआरटी प्रॉब्लम जो है बैक एक्सरसाइज का, वो मैं समझाने वाला हूं आप लोग कंप्लीट पूरे चैप्टर का, चैप्टर नंबर सिक्स का एनसीईआरटी है ना, बैक एक्सरसाइज। तो ध्यान से देखिए, फटाफट स्टार्ट करते हैं जल्दी से। सबसे पहला क्वेश्चन एनसीईआरटी का है, predict the direction of induced current. यार इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन के लिए एक बहुत ही सिंपल सी बात याद रखना, LENZ'S LAW. LENZ'S LAW कहता है कि in the direction of increasing current या इंक्रीजिंग फ्लक्स, है ना, या इंक्रीजिंग फील्ड, जो इंड्यूस्ड करंट की पोलैरिटी होती है या डायरेक्शन होता है ऑपोजिट होता है इंक्रीजिंग में। वहीं अगर डिक्रीजिंग करंट, डिक्रीजिंग फ्लक्स या डिक्रीजिंग फील्ड की अगर बात करोगे तो वहां इंड्यूस्ड करंट की पोलैरिटी सेम होती है। बहुत ही बेसिक है, बहुत ही आसान है, है ना। तो अब देखो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहां पर। सबसे पहले तो इस वाले केस में बताता हूं। और एक और बात याद रखना, LENZ'S LAW में ये भी कहा गया है कि जो मोशन है कॉइल के टुवर्ड्स किसी मैग्नेट का, कॉइल उसके इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन ऐसे प्रोड्यूस होती है कि वो मोशन को अपोज करती है। It opposes the cause which produces it, यानी कि इंड्यूस्ड करंट की direction is such that it will oppose the cause which produces it. देखिए यहां साउथ है तो इसको अगर क्लोज लेके आते तो नियर बाई फेस पे क्या बन जाएगा, साउथ बन जाएगा। अगर मान लीजिए नियर बाई फेस को ए मान लेता हूं और इधर बी मान लेता हूं, तो यहाँ क्या बन जाएगा, साउथ है तो नियर बाई फेस पे अपोज करेगा मोशन को, तो यार इसके लिए क्या बनना चाहिए, यहाँ साउथ पोलैरिटी बननी चाहिए। और साउथ पोलैरिटी का बेसिक मतलब क्या हुआ, साउथ पोलैरिटी का बेसिक मतलब हुआ बच्चों क्लॉकवाइज डायरेक्शन। और नॉर्थ पोलैरिटी का मतलब क्या होता है, anti clockwise direction. North polarity का मतलब क्या होता है, anti clockwise. South polarity का मतलब क्लॉकवाइज। ये बात याद रखेंगे। चलिए देखिए फटाफट जल्दी से आंसर ले लेते हैं अभी इन सभी क्वेश्चनों का, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं तो ध्यान से देखिए, फटाफट करते हैं। साउथ है तो यहां भी साउथ है, यहां भी साउथ है, तो according to Lenz's law, Lenz's law के अकॉर्डिंग क्या हुआ, जो कॉइल में डायरेक्शन देखी गई वो क्या हो गई, क्लॉकवाइज। इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन क्या हो गई, क्लॉकवाइज हो गई पहले केस में, यानी फर्स्ट केस में। क्लॉकवाइज क्यों, क्योंकि साउथ पोलैरिटी है। तो from the magnet side, this side, from A side, अगर ए साइड से बात करूं तो the direction of the induced current will be clockwise. Simple, that's it. अब चलिए सेकंड क्वेश्चन पे देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या है, अगर यहां साउथ है तो नियर बाई फेस पे क्या बनेगा बच्चों, साउथ बनेगा। और वैसे ये देखो मैंने क्या कहा अभी कि मोशन को अपोज करता है, तो अगर ये इधर आ रहा है यानी कि मैग्नेट इधर आ रहा है तो इसके मोशन को अपोज करेगा तभी ना जब यहाँ पे साउथ बने, क्योंकि साउथ साउथ को रिपेल करता है। लेकिन अगर नॉर्थ अवे जा रहा है तो यहां क्या बने, इस वाले एंड पे, इसको ए एंड मान लो, इसको बी एंड मान लो, इसको पी, इसको क्यू, ठीक है। तो पी एंड पे क्या होना चाहिए, फिर से मोशन अपोज होना चाहिए। यार यहां नॉर्थ है तो मोशन कब अपोज होगा, जब इसके इस पॉइंट पे हम साउथ पोलैरिटी ही बना ले, क्योंकि साउथ नॉर्थ को क्या करेगा, अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा है। सिंपल सी बात याद रखना यार, LENZ'S LAW कहता है ना दूर जाने दूंगा ना पास आने दूंगा। अगर मैग्नेट पास आ रहा है तो ये इसको फिर से मोशन को अपोज करेगा, यानी कि साउथ है तो साउथ पोलैरिटी बन जानी है, और दूर जा रहा होगा जैसे नॉर्थ दूर जा रहा है तो ये दूर जाने नहीं दूंगा, उसके लिए क्या होगा, साउथ पोलैरिटी बनेगी, तभी तो अट्रैक्शन बनेगा। यानी कि अगर मैं ए एंड पे देखूं तो भी साउथ है, बी पी एंड पे देखूं तो भी साउथ है, यानी दोनों में ही देखा जाए तो क्या है, क्लॉकवाइज है, है ना। एंड ए और एंड पी के रेफरेंस में बात कर रहा हूं, एंड ए और एंड पी के रेफरेंस में बात करो। तो कई जगहों पे ना रेफरेंस बदल दिया जाता है, जैसे पॉइंट पी पे के बजाय पॉइंट पॉइंट क्यू पे देखेगा तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो एज अ व्यूअर अगर आप इस साइड हैं, दूसरी साइड प्रेजेंट है, इस जगह पे प्रेजेंट है, suppose on the right side of this coil, तो आपके लिए एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा। ऑन the left side से देखें तो उसके लिए क्लॉकवाइज हो जाएगा। As a viewer it all depends. तो इसलिए आंसर अगर दूसरा भी देखना तो कंफ्यूज मत होना, वो आंसर भी हो सकता है। चलिए अब देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा, यहां भी LENZ'S LAW का। अगले वाले में देखते हैं, अगले वाले में क्या है, की जस्ट क्लोज्ड। जैसे यार की क्लोज करोगे तो करंट का ग्रोथ होगा या डीके होगा, ग्रोथ होगा। जैसे की क्लोज होगा, जस्ट क्लोज, तो करंट का ग्रोथ होगा, करंट बढ़ेगा, करंट पीक करेगा। करंट जैसे ही ग्रोथ करेगा तो करंट ग्रोथ करेगा, यानी कि फ्लक्स ग्रोथ करेगा। इंक्रीजिंग फ्लक्स हुआ, इंक्रीजिंग करंट हुआ तो induce current opposite polarity. Opposite polarity मतलब अगर यहां क्लॉकवाइज है, इस जगह पे देखो ध्यान से क्लॉकवाइज है, तो इंड्यूस करंट क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉक। समझ गया ना तरीका, समझ गया ना। तरीका यह है कि इंड्यूस्ड फ्लक्स जो इंड्यूस्ड सॉरी इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन ऐसे होती है कि वो जो चेंजिंग फ्लक्स की वजह से अगर इंक्रीजिंग फ्लक्स या इंक्रीजिंग करंट या इंक्रीजिंग फील्ड है तो पोलैरिटी होगी ऑपोजिट, और अगर डिक्रीजिंग फ्लक्स डिक्रीजिंग करंट है है ना, तो उस टाइम पर पोलैरिटी होगी सेम। चलिए अब यहां देखते हैं, यहां पर आपका क्लोज है, सर्किट क्लोज है, ठीक है। सबसे पहले तो ये देखो ध्यान से, यही चलेगा, यही चलेगा करंट की डायरेक्शन, ये तो सिंपल है। अब रियोस्टेट का हम जीरो पॉइंट के आसपास पहुंच रहे हैं, ये होता है मैक्सिमम पॉइंट, ये होता है मैक्स पॉइंट और ये होता है मिन पॉइंट। आप देखो रियोस्टेट के मिनिमम पॉइंट पे तो रेजिस्टेंस कम होगा, रेजिस्टेंस कम होगा तो करंट का सप्लाई ज्यादा होगा, यानी यहां भी सप्लाई ज्यादा है, सप्लाई ज्यादा है यानी ये देखो करंट कैसे जा रहा है, क्लॉकवाइज। करंट कैसे जा रहा है, ध्यान से देखो, करंट कैसे जा रहा है, क्लॉकवाइज, और इंक्रीजिंग करंट है तो फिर से इंड्यूस करंट की ऑपोजिट पोलैरिटी होगी, मतलब क्या, एंटी क्लॉकवाइज। समझे, बहुत ही आसान है। अब आ जाओ अगले क्वेश्चन में। यहां कह रहा है की जस्ट रिलीज, की को रिलीज करोगे तो करंट का ग्रोथ होगा, डीके होगा, डीके होगा। करंट अगर सडनली यहां पे डिक्रीज होगा, करंट अगर डिक्रीज होगा, सप्लाई देखो कैसे जा रहा था, ये देखो कैसे जा रहा था करंट का सप्लाई, एंटी क्लॉकवाइज। कैसे, एंटी क्लॉकवाइज। अगर करंट का ग्रोथ होगा या डीके, देखो डीके, क्योंकि रिलीज कर रहे हो आप की को, जैसे ही करंट का डीके होगा यानी करंट डिक्रीज, करंट डिक्रीज हो गया तो पोलैरिटी जो होगी वो सेम हो जाएगी। यार यहां देखो ना, मैंने कहा ना कि in the direction of increasing current, increasing field, increasing flux, polarity will be same induced current के लिए। In the direction of Increasing current increasing field, polarity will be opposite. Simple है। सेम डायरेक्शन ऑफ करंट में अगर इंक्रीज इंक्रीज हो रहा है तो इंड्यूस्ड करंट का पोलैरिटी ऑपोजिट होता है। तो यहां पर देखो ये एंटी क्लॉकवाइज है, तो यहाँ पे यार करंट डिक्रीज हो रहा है तो सेम पोलैरिटी, मतलब यहाँ पे इंड्यूस्ड करंट भी क्या होगा, एंटी इंड्यूस्ड करंट। सिंपल है ना, बहुत ही बेसिक है, बहुत ही आसानी से आंसर दिया जा रहा है। अब ध्यान दीजिए अगले एक क्वेश्चन पे, ये जो आपका लास्ट जो पार्ट है ये वाला पार्ट, इसमें कह रहा है इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन बताइए। अब इसमें ध्यान से देखो यार, ये लूप है और ये करंट कैरिंग वायर है, तो थंब रूल आप देखिए तो इधर पाम, इधर देखिए डॉट हो गया, इधर क्रॉस हो गया, यानी फील्ड जो है वो वायर के परपेंडिकुलर होगा, चाहे इधर की तरफ हो चाहे इधर की तरफ हो, यानी आउटवर्ड हो या इनवर्ड हो, फील्ड के परपेंडिकुलर होगा। अब वायर पे लूप लूप का जो एरिया वेक्टर होगा वो ऊपर की तरफ होगा। अब ध्यान से देखो फील्ड और एरिया वेक्टर में क्या एंगल बन रहा है, फील्ड और एरिया वेक्टर दोनों एक दूसरे पर परपेंडिकुलर हो गए, ध्यान से देखो हो गए। अगर हो गए तो फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, N B A cos theta. Theta हो गया नाइंटी डिग्री तो फ्लक्स हो गया जीरो। अब बच्चों फ्लक्स ही जब जीरो है तो इंड्यूस्ड करंट भी क्या होगा, वो भी जीरो होगा, इंड्यूस्ड करंट जीरो। तो यानी करंट इंड्यूस्ड बनेगा ही नहीं तो कोई डायरेक्शन होगी नहीं। चलिए आगे देखते हैं फटाफट अगले पॉइंट पे, जल्दी से देखते हैं, ये सारे पॉइंट ध्यान रखना। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर टू। अब मैं क्वेश्चंस डायरेक्टली केवल आप लोगों को क्वेश्चन नंबर बताऊंगा और फटाफट क्वेश्चन का सोल्यूशन। डायरेक्शन वाले थे इसलिए डायग्राम मैंने बना लिया। याद रखना हमेशा in the direction of increasing current, increasing field, increasing flux, induced current की पोलैरिटी ऑपोजिट होती है। In the direction of decreasing current, decreasing flux, है ना, या डिक्रीजिंग फील्ड, इंड्यूस्ड करंट की पोलैरिटी सेम होती है। बस सिंपल है यार, ऑपोजिट डायरेक्शन क्या और सेम डायरेक्शन ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर टू है ना, ये भी एक डायग्रामेटिक क्वेश्चन है। डायग्राम में आपको बेसिकली क्या दे रखा है, ये मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है। कौन सा मैग्नेटिक फील्ड है, डॉट वाला, आउटवर्ड वाला, और एक मैग्नेटिक फील्ड और है, ये क्रॉस वाला है। एक क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड है और एक डॉट मैग्नेटिक फील्ड है। क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड में क्या है, हमारे पास एक शेप ऑफ बॉडी है इस तरीके की कुछ, इसको स्ट्रेच किया जा रहा है दोनों साइड से, स्ट्रेच करके इसके साइज को ये कर दिया गया, स्ट्रेच करके। और एक और केस है जिसमें आपके पास बॉडी जो है वो ये प्रेजेंट थी और इसको कंप्रेस किया जा रहा है दोनों साइड से और इसके शेप को ये बना दिया गया। फाइनल। ध्यान से देखो ए वाले केस में और ध्यान से देखो बी वाले केस में। ए केस में क्या हो रहा है, अगर आप कंप्रेस करोगे हर तरफ से तो एरिया इंक्रीज या डिक्रीज, डिक्रीज। एरिया डिक्रीज होगा तो फ्लक्स भी डिक्रीज होगा, एरिया डिक्रीज तो फ्लक्स भी डिक्रीज, क्योंकि फ्लक्स का फॉर्मूला होता है बी इंटू ए।
तो एरिया डिक्रीज तो फ्लक्स भी डिक्रीज, फ्लक्स डिक्रीज यानी कि डिक्रीजिंग फ्लक्स। अभी क्या बोला था मैंने, decreasing current, decreasing flux, decreasing field. अगर कहीं भी ऐसा आ जाए तो डिक्रीजिंग फ्लक्स हुआ, डिक्रीजिंग फ्लक्स या डिक्रीजिंग फील्ड या डिक्रीजिंग करंट में इंड्यूस्ड करंट की पोलैरिटी क्या हो जाती है, सेम। यानी कि डॉट है पोलैरिटी तो डॉट का सेम, यानी कि इस पे भी डॉट आ जाएगा। और डॉट का मतलब याद रखना, डॉट का मतलब होता है नॉर्थ और या एंटी क्लॉक, क्रॉस का मतलब होता है साउथ या क्लॉक। तो ध्यान दीजिए इस पे करंट का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, anti clockwise, induced current, induced current इस वाले केस में। अब चलो दूसरे केस में देखते हैं। दूसरे केस में क्या हो रहा है, एरिया बढ़ रहा है। देखो आप स्ट्रेच कर रहे हो तो एरिया बढ़ेगा, एरिया बढ़ेगा तो फ्लक्स भी बढ़ेगा, फ्लक्स बढ़ेगा मतलब इंक्रीजिंग फ्लक्स, इंक्रीजिंग फ्लक्स की डायरेक्शन में पोलैरिटी क्या होती है, ऑपोजिट। ऑपोजिट पोलैरिटी मतलब क्रॉस का ऑपोजिट क्या होगा, डॉट। डॉट मतलब देखो ध्यान से, डॉट मतलब एंटी क्लॉक, तो ये भी एंटी क्लॉक। बहुत ही सिंपल है, है ना, बहुत ही सिंपल है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये डायरेक्शन वाइज क्वेश्चन थे तो डायरेक्शन वाले कॉन्सेप्ट समझ लीजिएगा। बस एक ही बात है कि in the direction of increasing field, increasing flux, increasing current, है ना, इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन ऑपोजिट होगी। और in the direction of decreasing flux, decreasing current या डिक्रीजिंग फील्ड, इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन या इंड्यूस्ड करंट की पोलैरिटी सेम। चलिए अब क्वेश्चन नंबर आ रहा है सिक्स पॉइंट थ्री। क्वेश्चन है सिक्स पॉइंट थ्री। क्या कह रहा है सिक्स पॉइंट थ्री क्वेश्चन में, एक लॉन्ग सोलेनॉइड है। क्या दे रखा है, एक लॉन्ग सोलेनॉइड। सोलेनॉइड का number of turn per unit length दिया हुआ है, small n, fifteen turns per centimetre, मतलब फिफ्टीन हंड्रेड टर्न्स पर मीटर हो गया। एरिया ऑफ the coil दे रखा है two centimetre square minus four metre square, ये दिया हुआ है। फिर उसके बाद सोलेनॉइड के अंदर जो प्लेस किया गया है उसके एक्सिस के रिस्पेक्ट में नॉर्मल प्लेस किया गया है कॉइल को। If the current carried by the solenoid changes from, यानी करंट इनिशियल और फाइनल फोर एम्पियर और टू एम्पियर है, ठीक है ना, और टाइम का जो चेंज है वो जीरो पॉइंट वन सेकेंड है। तो what is the induced E M F in the loop, induced E M F की वैल्यू बतानी है। तो देखो यार खत्म है क्वेश्चन, बहुत सिंपल है। इंड्यूस्ड ई एम एफ का फॉर्मूला क्या होता है, d phi by d t उसका मैग्नीट्यूड होता है ना, बी इंटू ए, और सोलेनॉइड है तो क्या होगा, बी होता है म्यू नॉट एन आई, बस खत्म, बाहर निकाल लो, म्यू नॉट बाहर, एन बाहर, ए बाहर, d I by d t. Mu naught की वैल्यू पता है, number of turn per unit length पंद्रह सौ, एरिया दे रखा है two into ten power minus four, D delta I क्या हो जाएगा, चार दो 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 एम्पियर का मैग्नीट्यूड आ जाएगा, अपॉन टाइम है जीरो पॉइंट वन सेकेंड, है ना। चेंज दो एम्पियर का ही आएगा, आप ध्यान से देख लीजिए, दो एम्पियर का ही चेंज बनेगा। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा seven point five micro volt answer, है ना। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्स पॉइंट थ्री। ध्यान से देखिए, यहां पर आप लोगों ने सोलेनॉइड का केस है तो मैग्नेटिक फील्ड सोलेनॉइड वाला लगाया है, और चेंजिंग करंट डेल्टा I तो ऑब्वियस है, डेल्टा I जो होगा वो क्या होगा, टू एम्पियर होगा, है ना, और डेल्टा टी दे ही रखा है। Question number six point four चलते हैं जल्दी से। सिक्स पॉइंट फोर क्या कहता है कि एक रेक्टेंगुलर लूप है जिसकी साइड दे रखी है आठ और दो, ये दे रखी है ऐसे, ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा गया, ये रहा मैग्नेटिक फील्ड, ये आठ सेंटीमीटर है और ये वाली साइड दो सेंटीमीटर है। हम एक बार इसको दो सेंटीमीटर यानी शॉर्टर साइड के अलोंग खींच रहे हैं बाहर मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, और एक बार हम क्या कर रहे हैं, एक बार हम लोग लॉन्गर साइड यानी कि ये एट सेंटीमीटर वाली साइड के अलोंग हम इसको खींच रहे हैं। दोनों केस में जब हम खींचते हैं उसको, तो खींचते टाइम पे जो वेलोसिटी है बच्चों, वो वेलोसिटी दे रखी है कितनी, जीरो पॉइंट एट और टू तो डायमेंशन दिया हुआ है, वेलोसिटी दी है वन सेंटीमीटर पर सेकेंड दोनों ही केस में, और मैग्नेटिक फील्ड जो दे रखी है वो हमें है जीरो पॉइंट थ्री टेस्ला, और मूव कर रहे हैं हम एक बार शॉर्टर साइड के अलोंग और एक लॉन्गर साइड के अलोंग, तो दोनों साइड के अलोंग जो इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा होगा वो कितना कितना होगा वो निकालना है, और दूसरी बात निकालना है कितने टाइम तक इंड्यूस्ड ईएमएफ बना रहेगा, दोनों केस में कितने टाइम तक इंड्यूस्ड ईएमएफ बना रहेगा एक, और कितना ईएमएफ होगा दो। दो चीजें निकालनी है, जल्दी देखते हैं फटाफट, बहुत सिंपल है। ए पार्ट, पहले ए पार्ट में इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होता है, बी एल वी। आप लॉन्गर साइड को खींच रहे हो, देखो तो जो लेंथ कांस्टेंट है वो लिया जाता है बी एल वी में एल। एल जो होता है हमेशा कांस्टेंट लेंथ होती है, तो कांस्टेंट लेंथ कौन सी है, टू सेंटीमीटर, जो हमेशा लगातार एक जैसी चल रही है। ये एट सेंटीमीटर तो मैग्नेटिक फील्ड में वेरिएबल है, इसी की वजह से वेलोसिटी आया है, है ना। तो देखिए पहले लॉन्गर वाले की बात, शॉर्टर वाले की बात कर लेता हूं, शॉर्टर साइड वाले की, फिर लॉन्गर साइड वाले की। तो ईएमएफ क्या हो गया, मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ ना zero point three tesla, length क्या होगा टू सेंटीमीटर शॉर्टर वाले के लिए, और वेलोसिटी कितनी है ten to the power minus two, है ना। तो आप देखो यहां से निकाल लो, है ना। माइनस टू क्यों किया, क्योंकि आपका सेंटीमीटर से आपने बदल लिया ना उसको मीटर में, तो आप लोगों का माइनस टू आ जाएगा, तो ये आ जाएगा two point four ten power minus four volt के आसपास आ जाएगा, है ना। नहीं, तीन दूनी छह, गलत, क्या आ जाएगा टेन पावर माइनस फोर, ये पॉइंट सिक्स आ जाएगा, point six into ten to the power minus four आ जाएगा, या six into ten power minus five भी लिख सकते हो, दूसरे वाले केस में देखो बी एल वी, अब मैग्नेटिक फील्ड तो अभी भी वही है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज नहीं हुआ। अब लेंथ कौन सी होगी, अब कौन सी लेंथ होगी, कौन से लेंथ के अलोंग हम खींच रहे हैं, कौन सा लेंथ कांस्टेंट रहेगा इस बार, टू, क्योंकि सॉरी एट, क्योंकि टू तो वेरिएबल है, तो एट सेंटीमीटर और स्पीड सेम है, आठ तीन चौबीस, two point four into ten to the power minus four volt. अब दोनों केस में टाइम भी पता करना है कि कितनी देर तक ईएमएफ दोनों केस में एग्जिस्ट करेगा। तो बच्चों देखो कौन सा डिस्टेंस वेरी कर रहा है, एट सेंटीमीटर वाला, शॉर्टर साइड की बात कर रहा हूं मैं, तो कितनी देर तक रहेगा, जब तक ये एट सेंटीमीटर इसको बदलता रहेगा तब तक, क्योंकि एट सेंटीमीटर को एक बार ही बाहर चला गया तो फिर ईएमएफ इंड्यूस होना बंद हो जाएगा। तो टाइम क्या होगा, distance upon speed, distance upon speed, कितना डिस्टेंस कवर करना है, ऑब्वियसली ये पूरा बाहर जाएगा, यानी आठ सेंटीमीटर, यानी आठ सेकेंड तक, it will exist for eight second induced E M F. इस केस में, अब इस केस में ऑब्वियस है, देखो ध्यान से देखो, इस केस में ये दो सेंटीमीटर वाला जब तक बाहर नहीं जाएगा तब तक ईएमएफ इंड्यूस होता रहेगा, यानी कि two into ten power minus two, और स्पीड तो सेम ही है, यानी कि दो सेकेंड का टाइम लगेगा इसमें, यानी दो सेकेंड तक इसमें एग्जिस्ट करेगा इंड्यूस्ड ईएमएफ और आठ सेकेंड तक इस वाले केस में करेगा, क्योंकि इसमें आठ सेंटीमीटर जाना है, इसमें दो सेंटीमीटर जाना है। चलो अगला देखते हैं, बहुत ही सिंपल है, six point five question number, ये सिक्स पॉइंट फोर था, फटाफट question number six point five. मैं क्वेश्चंस नहीं लिख रहा, क्वेश्चन नंबर लिख रहा हूं, आपके पास एनसीईआरटी है सभी बच्चों के पास। अब देखिए question number six point five बहुत आसान है। एक बात तो है आप लोगों को याद होना चाहिए सिक्स पॉइंट फाइव क्वेश्चन करने के लिए, रोटेशनल ईएमएफ। तो रोटेशनल ईएमएफ का इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है half B L square omega. तो जब भी किसी व्हील वगैरह का रोटेशन होता है ना, पहली बात ध्यान रखना, तो यही फॉर्मूला लगाएंगे, half B L square omega. Omega आपका यूनिट होता है रेडियन पर सेकेंड, और ओमेगा की वैल्यू टू पाई न्यू होती है अगर फ्रीक्वेंसी दे रखी है तो। और लेंथ होता है कि जिस जिस एंड से, मान लीजिए ये रॉड है, ये रॉड है जिसकी लेंथ है एल, जिसको हम ऐसे घुमा रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रोटेट कर रहे हैं, है ना, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ इतना बनेगा। अच्छा एक बात याद रखना कि इसमें कितने भी, अगर मान लीजिए एक व्हील के अंदर नंबर ऑफ स्पोक्स दे दिया आपको कि भाई चार स्पोक्स दे रखे हैं, पांच स्पोक्स दे रखे हैं, तो याद रखिए नंबर ऑफ स्पोक्स से कोई चेंज नहीं आता है, यानी कि इंड्यूस्ड ईएमएफ पे E M F does not change change with number of spokes. Spoke तो जानते ही होंगे आप लोग, व्हील के स्पोक्स आप लोग जानते ही होंगे, तो इससे कोई बदलाव नहीं आता। चलिए फॉर्मूला होता है half B L square omega. क्या क्या चीजें दे रखी हैं, एंगुलर स्पीड दे रखी है चार सौ रेडियन पर सेकेंड, है ना। फिर आप लोगों को लेंथ दे रखी है रॉड की वन मीटर। क्वेश्चन में बोला गया है one metre long metallic rod है जो रोटेट किया जा रहा है, जिसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है। About an axis normal to the rod, है ना, passing through its one end, ठीक है ना। The outer end of the rod is connected with a circular metallic ring, ठीक है। मान लीजिए ये रॉड है, तो outer end is connected with a circular metallic ring और ये हमारा घूम रहा है इस तरीके से। तो रोटेशनल ईएमएफ क्या बनेगा? तो ईएमएफ आपको हाफ मैग्नेटिक फील्ड जिसमें ये घुमाया जा रहा है वो मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है हमें कितना, जीरो पॉइंट फाइव टेस्ला। चलिए तो zero point five tesla magnetic field हो गया। लेंथ कितना है, वन मीटर है, तो L square omega four hundred है। तो यार इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालना तो एकदम नकली सी बात हो गई, आसानी से निकल जाएगा, आप कैलकुलेट कर लोगे, यहां से लगभग हंड्रेड वोल्ट का आंसर आएगा। और याद रखिए नंबर ऑफ स्पोक्स वगैरह दे रखे हो तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, उससे कोई चेंजेस वगैरह नहीं आते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स पॉइंट फाइव के बाद सिक्स पॉइंट सिक्स क्वेश्चन नंबर करते हैं। क्वेश्चन सिक्स पॉइंट सिक्स देखते हैं हम लोग क्या कहते हैं। क्वेश्चन सिक्स पॉइंट सिक्स में कहा गया एक सर्कुलर कॉइल है, एक सर्कुलर कॉइल है जिसका रेडियस दे रखा है एट सेंटीमीटर और नंबर ऑफ टर्न दे रखे हैं ट्वेंटी। जिसका रेडियस है eight centimetre, number of turns दे रखे हैं ट्वेंटी और उसको रोटेट किया गया उसके वर्टिकल डायमीटर, यानी एक सर्कुलर वायर है, अगर लूप है सॉरी, तो इसको वर्टिकल डायमीटर, यही तो हुआ, वर्टिकल डायमीटर का अलोंग इसको रोटेट किया जा रहा है, सिंपल। तो वर्टिकल डायमीटर का अलोंग रोटेट किया जा रहा है, ये दिया हुआ है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को ऊपर वाले क्वेश्चन को हटा, तो ध्यान दीजिएगा किस तरीके से इसको करेंगे हम लोग। वर्टिकल डायमीटर के अलोंग इसको रोटेट किया गया, ठीक है ना। एंगुलर फ्रीक्वेंसी दे रखी है, यानी एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है इसकी फिफ्टी रेडियन पर सेकेंड। जिस मैग्नेटिक फील्ड में यूनिफॉर्मली हम उसको मूव कर रहे हैं वो है three into ten power minus two tesla. Obtain the maximum and the average E M F induced if the resistance of the coil is ten ohm. पहली बात मैक्सिमम ईएमएफ निकालना है। चलिए देखते हैं, ध्यान दीजिए। एक फॉर्मूला होता है E is equals to N B A omega sin omega t, है ना। E is equals to d phi by D T में फ्लक्स की वैल्यू लगाओगे ना N B A cos theta, तो उससे आ जाएगा। तो E is equals to N B A cos omega t। अब पीक वैल्यू क्या होगी? पीक वैल्यू होती है, पीक या मैक्सिमम वैल्यू जब होती है बच्चों, उसको हम ई नॉट कहते हैं, वो होता है N B A omega, यही होता है पीक वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू, क्योंकि साइन थीटा मैक्सिमम होनी चाहिए वन पे। तो पीक वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू कितना आ गया? N दिया है, number of turns B, area क्या हो जाएगा सर्कुलर, मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है, एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, यानी three point one four into R square into omega दे रखा है फिफ्टी। तो ये आप आसानी से यहां से कैलकुलेट कर सकते हो, आप लोगों को मिल जाएगा इंड्यूस्ड ईएमएफ। इस केस में मैक्सिमम इंड्यूस्ड ईएमएफ जो आएगा जीरो पॉइंट सिक्स वोल्ट के आसपास आएगा, राउंड ऑफ करके कैलकुलेट करके देख लेंगे। उसके बाद कह रहा है कि यार मैक्सिमम ईएमएफ के बाद एवरेज ईएमएफ भी बताओ। तो एवरेज ईएमएफ क्या होगा बच्चों? यार फॉर्मूला क्या है, N B A omega sine omega t। तो फॉर कंप्लीट साइकिल Complete cycle sine omega t की वैल्यू क्या होती है, जीरो। यार सिंपल सा है ना, देखो अगर आप सप्लाई लेते हो तो अगर ये कंप्लीट साइकिल पे जाते हो, यहां से यहां जाते हो तो साइन ओमेगा टी तो जीरो ही हो जाता है ना कंप्लीट साइकिल पे। जब ये पूरा जीरो हो जाता है तो एवरेज वैल्यू भी क्या हो जाएगी कंप्लीट साइकिल पे, वो भी जीरो हो जाएगी, सिंपल सी बात है। उसके बाद बोल रहा है कि मैक्सिमम करंट भी बताओ, तो मैक्सिमम या पीक करंट क्या होगा, आई नॉट, वो हो जाएगा ई not by are. यार ई नॉट कितना है जीरो पॉइंट सिक्स और आर कितना है टेन, तो आप आसानी से यहां से निकाल लो zero point zero point zero six, कितना हो जाएगा zero point zero six ampere. ये आ गया आपके पास करंट की वैल्यू, यानी इतना करंट का मैक्सिमम वैल्यू वहां पर आपका पहुंचेगा। फिर पूछ रहा है कितना एवरेज पावर लॉस हुआ और उस पावर का सोर्स क्या था। सोर्स बच्चों रोटेशन है। जब आप मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट कर रहे हो तो जो टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है उसकी वजह से ही वो पावर का लॉस हो रहा है, यानी कि सोर्स कौन है, सोर्स वो इंड्यूस्ड करंट की वजह से हो रहा है। अब उसके बाद आपका एवरेज पावर लॉस क्या हुआ, एवरेज पावर लॉस हो जाएगा। देखो पावर होता है we not I not या ई not I not. अब एवरेज कैसे निकालोगे यार, एवरेज दो साइकिल में देखो तो अपॉन टू हो जाएगा ना, टू साइकिल के लिए, एक ऊपर वाला साइकिल एक नीचे वाला साइकिल, तो एवरेज कितना हो गया अपॉन टू। अब ई नॉट और आई नॉट की वैल्यू दे रखी है, ई नॉट कितना है zero point six, I naught है zero point zero six upon two. आप यहां से सॉल्व कर लो जो भी आएगा, है ना, जितना भी वॉट में आ जाएगा। तो ये पावर लॉस है। And what is the source of that power loss, that just because of the change in flux, जो कि टॉर्क के फॉर्म में रोटेशन की वजह से जनरेट हो रहा है। टॉर्क होगा ना, रोटेट करेगा तो टॉर्क प्रोड्यूस होगा। क्लियर हो गया होगा, ये आसानी से यहां से पावर लॉस निकाल सकते हो। चलिए अब question number six point seven देखते हैं फटाफट जल्दी से। Question number six point seven क्या कहता है वो देखते हैं। सिक्स पॉइंट सेवन क्वेश्चन कह रहा है बच्चों कि यार एक हॉरिजॉन्टल वायर है जिसकी लेंथ है दस मीटर, कितनी है दस मीटर, सिक्स पॉइंट सेवन। एक वायर ले लो, इधर ईस्ट है इधर वेस्ट है, ईस्ट टू वेस्ट रखा गया है, दस मीटर की लेंथ है उस वायर की, ठीक है ना, ईस्ट टू वेस्ट है, और वो फॉल कर रहा है नीचे की तरफ, किस स्पीड पे, फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड पे फॉल कर रहा है। And it the right angle, it makes an angle right angle, यानी नाइंटी डिग्री बना रहा है, horizontal component of earth magnetic field. Horizontal component of earth magnetic field दे रखा है zero point three into ten to the power minus four weber per metre square, या फिर टेस्ला भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी। अब उसके बाद उन्होंने कहा क्या, what is the instantaneous value of E M F number one, number two direction of E M F, और नंबर थ्री कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे है। तीन चीजें निकालनी है। चलो पहले induced E M F. Induced E M F क्या होगा, बी एल वी। मुझे बताओ यार, ये वायर अगर नीचे की तरफ गिर रहा है तो कौन सी फील्ड को कट करेगा, हॉरिजॉन्टल को। कौन सी हॉरिजॉन्टल? देखो दो फील्ड होती है, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। ये वर्टिकल है तो ये हॉरिजॉन्टल है, या ऐसे रख लो ये हॉरिजॉन्टल है तो ये वर्टिकल है, या ऐसे रख लो ये हॉरिजॉन्टल है तो ये वर्टिकल है, है ना। तो ध्यान देना, तो हॉरिजॉन्टल फील्ड को कट करेगी, तो हॉरिजॉन्टल फील्ड कितनी है दे रखी है, लेंथ कितना है दस, वेलोसिटी कितनी है फाइव। तो आप आसानी से यहां से फाइंड आउट कर सकते हो, निकाल सकते हो कितना आ जाएगा। ये आपको लगभग मिल जाएगा one point five ten power minus three volt के आसपास। तो ये आप लोगों को इंड्यूस्ड ईएमएफ मिल गया। अब यार डायरेक्शन हमेशा ना यार आप याद रखना, आप लोग पढ़ रहे हो E M I यानी ELECTROMAGNETIC INDUCTION. इंडक्शन जहां भी हो वहां फ्लेमिंग राइट हैंड रूल लगता है। तो by Fleming right hand rule देखो कैसे होगा, फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल लगाते हैं। ये रहा राइट हैंड रूल। अब पहली बात तो देखो मैग्नेटिक फील्ड ये है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये वायर है। मैग्नेटिक फील्ड जो है वो वायर के साथ परपेंडिकुलर है। देखो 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 परपेंडिकुलर है। वेलोसिटी ऑफ the particle किधर है, नीचे, तो ऑब्वियसली फोर्स भी किधर होगा, नीचे, जहां की तरफ बॉडी जाएगी उधर ही तो फोर्स होगा। तो <clears throat> magnetic field perpendicular हो गया, फोर्स नीचे की तरफ हो गया। अब अपने ये तीसरे थर्ड इंड्यूस्ड करंट वाले उंगली को आप ओपन करो, आप ओपन करो, ध्यान दो, ध्यान दो, वेस्ट टू ईस्ट, ध्यान दो, वेस्ट टू ईस्ट। देखो फोर्स नीचे, वेलोसिटी नीचे, सीधी बात, मैग्नेटिक फील्ड इस पे वायर पे परपेंडिकुलर, ठीक है। तो आप ये देखो ना किधर की तरफ जा रहा है, वेस्ट टू ईस्ट। तो यार डायरेक्शन क्या हुआ, डायरेक्शन ऑफ करंट हो गया, कौन सा वाला current, induced current west to east, W to E. अच्छा एक और पार्ट, कौन सा हायर पोटेंशियल पे है यार, जब करंट वेस्ट टू ईस्ट जाएगा इंड्यूस्ड करंट, तो हायर पोटेंशियल ये होगा, लोअर पोटेंशियल होगा, क्योंकि करंट अगर देखा जाए इंड्यूस्ड करंट जब जाता है या कोई भी करंट जाता है तो हायर टू लोअर पोटेंशियल ही जाता है। तो यानी हायर पोटेंशियल पे कौन हुआ, हायर पोटेंशियल पे वेस्ट एंड हुआ, वेस्ट एंड, यानी ये वाला एंड हायर पोटेंशियल पे हुआ, ये वाला लोअर पोटेंशियल पे हुआ। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगले <clears throat> कुछ और क्वेश्चन देखते हैं फटाफट जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सिक्स पॉइंट एट और सिक्स पॉइंट नाइन इसको देख लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है, दोनों जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। सिक्स पॉइंट एट और सिक्स पॉइंट नाइन क्वेश्चन क्या कह रहे हैं सिक्स पॉइंट एट और सिक्स पॉइंट नाइन में। सिक्स पॉइंट एट है कि यार एक ना कॉइल है, कॉइल, ठीक है ना, तो current in the circuit falls from five ampere to one zero ampere, तो डेल्टा आई कितना दिया है, और ऑब्वियस है डेल्टा आई क्या हो गया, फाइव एम्पियर हो गया, ठीक है, ठीक है, क्लियर। चलिए उसके बाद कह रहा है कि जो एवरेज इंड्यूस्ड ईएमएफ है, इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो है टू हंड्रेड वोल्ट का। तो बताओ सेल्फ इंडक्टेंस की वैल्यू क्या होगी। यार एक तो सिंपल सा फॉर्मूला याद होना चाहिए, E is equals to L D I by D T। अगर मैं मैग्नीट्यूड की बात करूं, L delta I by delta T, यही होता है। तो यहां से आपको L निकालना है, तो L कितना हो जाएगा, E into delta T upon delta I, या D को ना डेल्टा डेल्टा T को भी आप डेल्टा में फॉर्म में लिख सकते हो। तो ध्यान दीजिए क्या आया, सेल्फ इंडक्टेंस, सेल्फ इंडक्टेंस आ गया E यानी कितना है दो सौ वोल्ट, डेल्टा I कितना है, पांच एम्पियर, और टाइम जितने टाइम में ये चेंज हो रहा है, ये पूरा जो टाइम ड्यूरेशन जो है वो चेंज हो रहा है वो one zero point one second में, कितना, जीरो पॉइंट वन सेकेंड का डेल्टा टाइम दे रखा है, जीरो पॉइंट वन सेकेंड का। तो आप यहां से सॉल्व कर दो इसको, आपको सेल्फ इंडक्टेंस निकल के आ जाएगा, फोर हेनरी के आसपास आएगा, फोर हेनरी, ठीक है। ध्यान से देखो, नहीं उल्टा कर दिया क्या, टाइम ऊपर लिखना था, जीरो पॉइंट वन ऊपर लिखना था और नीचे फाइव, हाँ तो फोर हेनरी आ गया ना सीधे सीधे, ये देखो ना फोर्टी हो गया तो फोर हेनरी हो गया। तो फोर हेनरी का सेल्फ इंडक्टेंस है, henry is the unit of self inductance. अच्छा अगला क्वेश्चन इसका म्यूचुअल इंडक्टेंस का है, वो भी देख लो ध्यान से, इसको समझ लेते हैं फटाफट जल्दी से। ये फॉर्मूला याद रखना, L D I by D T, magnitude लेके यहां से सेल्फ इंडक्टेंस निकाल सकते हो। चलिए अगला देखते हैं सिक्स पॉइंट नाइन, जल्दी से six point nine, six point ten फटाफट। तो आ रहा है सिक्स पॉइंट नाइन क्वेश्चन और फिर सिक्स पॉइंट टेन क्वेश्चन जल्दी से। सिक्स पॉइंट नाइन कह रहा है कि पेयर ऑफ एडजेसेंट कॉइल्स हैं, यानी ऑब्वियसली म्यूचुअल इंडक्शन हो गया क्योंकि दो अगर कॉइल आ गया तो ऑब्वियसली म्यूचुअल ही हुआ। Pair of adjacent coil having mutual inductance one point five henry, M दे रखा है, ठीक है ना। If the current in one coil changes from zero to ten, twenty sorry, तो डेल्टा I का मैग्नीट्यूड कितना आ गया, ट्वेंटी एम्पियर, ठीक है ना। और that changes within time zero point five second. तो बताइए कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ आया, नहीं, what is the change in flux, delta phi निकालना है, चेंज इन फ्लक्स पता करना है, ठीक है ना, चेंज इन फ्लक्स पता करना है। देखिए ध्यान दीजिएगा, करने के दो तरीके, एक तो सीधा सीधा है कि डेल्टा फ्लक्स हो जाएगा, फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, phi is equal to M I, तो सीधे सीधे एम इंटू डेल्टा I, खत्म। एक तो ये तरीका है, एम दिया हुआ है, कितना दिया है वन पॉइंट फाइव और ये हो गया ट्वेंटी, है ना, तो फ्लक्स निकल के आ गया, ये हो जाएगा थर्टी, थर्टी वेबर, थर्टी होगा थ्री हो जाएगा, ध्यान से देख लो। तो ये आ जाएगा आपके पास फ्लक्स थर्टी वेबर। या फिर दूसरा तरीका यह है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है, M D I by D T होता है ना, और एक और फॉर्मूला क्या होता है, delta phi by delta T होता है ना। तो कंपेयर करो, डेल्टा टी डेल्टा टी cut गया, तो यहां से डेल्टा फाई क्या आ जाएगा, एम इंटू डेल्टा I. तो बात वही है यार, अलग बात नहीं है। ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, इससे भी कंपेयर करके आ जाएगा या डायरेक्टली भी आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत आसान क्वेश्चन था, सिक्स पॉइंट वन जीरो देखते हैं, ये ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। एक जेट प्लेन है, मूव कर रहा है, ठीक है ना। जेट प्लेन की विंग एंड से विंग टू है, मतलब पूरे विंग एंड से एंड तक, ये रहा जेट प्लेन सपोज, ये सब बहुत गंदा बनेगा कोई बात नहीं। ये रहा आपके पास ये इसके विंग के एक एंड से दूसरे एंड तक पच्चीस मीटर का गैप है, टिप टू टिप। ऑब्वियसली अब ये जो एयरप्लेन फ्लाई करेगा हॉरिजॉन्टली तो कौन सी फील्ड को कट करेगा? वर्टिकल फील्ड को कट करेगा यार, वर्टिकल फील्ड को ही तो कट करेगा, तो वर्टिकल फील्ड को कट करेगा, ये हमें नहीं पता। डिप एंगल दे रखा है थर्टी डिग्री का, डिप एंगल कितना दे रखा है? थर्टी डिग्री का डिप एंगल दे रखा है, डिप एंगल आपको पता होना चाहिए। और हॉरिजॉन्टल और टोटल अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड बीई जिसको कहते हैं वो दे रखा है five into ten power minus four tesla, या फिर फाइव गॉस भी लिख सकते हैं। वेलोसिटी जिससे कि प्लेन मूव कर रहा है हॉरिजॉन्टली वो है eighteen hundred kilometre per hour, और जो लेंथ है विंग स्पैन के एक एंड से दूसरे एंड तक वो दिया हुआ है। तो बताइए कितना इंड्यूस्ड ईएमएफ दोनों टिप के बीच में, यानी यहां से यहां के बीच में इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना पैदा होगा। चलो देखो कौन सी फील्ड को कट करेगा, हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है वर्टिकल फील्ड को करेगा, तो वी वी एल वी, तो बी वी निकालो। चलो पहले वर्टिकल फील्ड होता है, इसके लिए फॉर्मूला होता है बीई साइन डेल्टा, ये आप लोगों का अर्थ मैग्नेटिक कॉन्सेप्ट है। और अगर हॉरिजॉन्टल निकालना होता है तो बीई कॉस डेल्टा होता है। तो बीई कितना है five into ten power minus four, delta कितना है थर्टी, साइन थर्टी होता है हाफ, तो two point two point five आ गया, आ गया ना। अब इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना बन जाएगा two point five ten power minus four, length कितनी है ट्वेंटी फाइव, और वेलोसिटी आप लोग eighteen hundred kilometre per hour है तो हंड्रेड मीटर पर सेकंड हो जाएगा, है ना। चेंज कर लो तो hundred metre five by eighteen, sorry five hundred metre per second, five hundred metre per second, five by eighteen करोगे ना, फाइव हंड्रेड मीटर पर सेकंड। आप इसको सॉल्व कर लो तो देखोगे कि आप लोगों के पास जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो निकल के आ जाएगा approximately three point one volt के आसपास, थ्री पॉइंट वन वोल्ट के आसपास आएगा। तो ये बच्चों आप लोगों का क्वेश्चन नंबर टेन है। बहुत ही आसान है यार, जब भी हॉरिजॉन्टल चलेगा कोई तो वर्टिकल फील्ड काटता है, जब ऊपर से नीचे गिरेगा तो हॉरिजॉन्टल फील्ड काटता है, जैसे रॉड वाला केस था पिछला। चलिए question number six point one one देखते हैं आप फटाफट जल्दी से, ये आप लोग ध्यान से देख लीजिए, बहुत आसान है। सिक्स पॉइंट वन वन, उसके लिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पॉइंट फोर का कॉन्सेप्ट भी थोड़ा सा याद रखना चाहिए। सिक्स पॉइंट फोर में हम लोगों ने रेक्टेंगुलर लूप देखा था, याद होना चाहिए। सिक्स पॉइंट फोर में रेक्टेंगुलर लूप होना चाहिए देखा था हमने, क्योंकि उस क्वेश्चन से और इस क्वेश्चन में काफी ज्यादा रिलेट करके दे रखा है क्वेश्चन को, तो बहुत अच्छी बात है, कोई बात नहीं। Question number six point one one कह रहा है कि in question number six point four we have a loop and that is stationary, है ना। तो ये हमारे पास लूप है, मान लीजिए एट सेंटीमीटर और टू सेंटीमीटर, डायरेक्टली ले लेते हैं तो एरिया हो जाएगा आठ दूनी सोलह, दस की पावर माइनस चार मीटर स्क्वायर। ये आप निकाल ही लो पहले, काम आया था। और उसमें कह रहा है कि बट the current, उस लूप के अंदर जो करंट है उसको हम दे रहे हैं लगातार by the help of electromagnet. किसकी वजह से? इलेक्ट्रोमैग्नेट की मदद से। That produces the magnetic field gradually decreasing, यानी जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रहा है वो ग्रेजुअली घटता जा रहा है, जबकि इनिशियल मैग्नेटिक फील्ड था इनिशियल मैग्नेटिक फील्ड था ज़ीरो पॉइंट थ्री टेस्ला और जो मैग्नेटिक फील्ड है अब टाइम के हिसाब से घटता जा रहा है, कितना हो रहा है zero point zero two tesla per second. इस रेट पे डिक्रीज कर रहा है एक तरीके से, माइनस साइन डिक्रीज दिखा रहा है और कुछ नहीं। अब वो कह रहे हैं कि रेजिस्टेंस जो है वो पूरे लूप का पूरे लूप का रेजिस्टेंस है वन पॉइंट सिक्स ओम। तो बताइए how much power is dissipated in the form of heat and what is the source of this power. दो बातें निकालनी है। तो यार पावर पावर लॉस पता करना है, पावर लॉस पता करना है सिंपल। तो पावर लॉस यार खत्म करो ना, पावर लॉस होता है हीट के फॉर्म में, हीट के फॉर्म में, हीट के फॉर्म में क्या होता है I square R T upon T, तो आई स्क्वायर are, are तो दी मिल गया, आई निकाल दो। चलो आई क्या होता है E by R, E M F upon resistance, तो आप डायरेक्टली भी लगा सकते हो। क्या हो जाएगा E square upon R square into R, तो ई स्क्वायर बाई are हो जाएगा सीधे सीधे। आर दिया ई निकाल दो। चलो ई क्या होता है delta phi by delta T. आप मैग्नीट्यूड ले रहे हो तो ये माइनस साइन लेने की जरूरत नहीं है, नहीं तो आप माइनस से ले लो और यहां पर ऐसे छोड़ो, ठीक है ना। तो ध्यान देना क्या हो जाएगा d by D T B into A, तो minus A D B by D T. क्या हुआ, एरिया कितना है सोलह गुने दस की पावर माइनस चार, माइनस साइन बाहर है, डीबी बाई डी टी कितना दे रखा है माइनस का जीरो पॉइंट जीरो टू, तो आप पूरा सॉल्व करके निकाल लो। अब माइनस साइन आप ले रहे हो ना, जब बाहर भी माइनस ले रहे हो तो आपको ये माइनस कंसीडर करना पड़ेगा, और मैग्नीट्यूड ले लेते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो ये आ जाएगा three point two into ten power minus five volt के आसपास, सोलह दूनी बत्तीस, हाँ three point two ten power minus five volt के आसपास आ जाएगा। तो पावर लॉस क्या निकल जाएगा बच्चों, three point two ten power minus five का स्क्वायर, और रेजिस्टेंस कितना है भाई वन पॉइंट सिक्स। तो इसको सॉल्व कर लो, आप लोगों को पावर लॉस मिल जाएगा। ये आ जाएगा six point four ten power minus का टेन what, है ना। ये आप लोग सॉल्व करके निकाल लेना। अब पूछ रहा है what is the source of this power. Source of this power क्या है? सोर्स ऑफ the power है मैग्नेटिक फ्लक्स का चेंज होना। सिंपल सी बात है यार, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, इंड्यूस्ड ई एम एफ आएगा, इंड्यूस्ड ई एम एफ आएगा तो पावर लॉस होगा। तो सोर्स क्या हुआ, जो फ्लक्स चेंज हुआ वही सोर्स है, जो इंड्यूस्ड ई एम एफ आया वही सोर्स है। The source is the change in flux, the change in magnetic flux is the source of induced E M F and that is also the source of power loss. क्योंकि पावर लॉस तभी होगा ना जब वहां पे इंड्यूस्ड ई एम एफ आएगा, और वो क्यों आएगा, क्योंकि चेंज इन फ्लक्स की वजह से। चलिए question number six point twelve देखते, सिक्स पॉइंट वन टू देखते हैं। इसको आप लोगों ने <clears throat> समझ लिया। इसमें सिक्स पॉइंट फोर का भी यूज हुआ है बच्चों, वही वाला जो सिक्स पॉइंट फोर में लूप लिया था ना हमने, वही लूप इन्होंने दोबारा से ले लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए six point one two is the very good question and it is one of the most important question. Question क्या है जी? क्वेश्चन है कि एक स्क्वायर लूप है जो जिसकी साइड दे रखी है ट्वेल्व सेंटीमीटर, ये देखो वाई, एक्स और जेड। ये रहा लूप, एक स्क्वायर लूप जिसको हम आठ सेंटीमीटर पर सेकंड की स्पीड पे मूव कर रहे हैं और बारह सेंटीमीटर साइड है इस स्क्वायर लूप का, ठीक है ना। एक्स वाई प्लेन के पैरेलल रखा गया और मूव किया जाएगा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन पे इतनी वेलोसिटी के साथ जो दिया हुआ है मैंने। उस एनवायरनमेंट में जहां पर मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में, कहां? पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है। मान लो ये मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है, ये मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है परपेंडिकुलर लूप के, तो ऑब्वियसली परपेंडिकुलर तो एक्स वाई के परपेंडिकुलर कौन होता है? जेड ही होता है। चलो बढ़िया, ये परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है वहां पर। The magnetic field is neither uniform in space, मतलब डिस्टेंस के हिसाब से भी यूनिफॉर्म नहीं है, and nor constant in time, यानी टाइम के हिसाब से भी बदल रहा है, दोनों के हिसाब से चेंज आ रहा है। तो मैग्नेटिक फील्ड जो चेंज हो रहा है along x axis dB by dx, यानी एक्स के रिस्पेक्ट में, जिसको हम लोग मैग्नेटिक फील्ड ग्रेडियंट भी बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ग्रेडियंट। क्यों? क्योंकि लेंथ दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है magnetic field gradient? Ten to the power minus three tesla per centimetre. आप ten to the power minus one tesla per metre भी लिख सकते हो। And with respect to time it is also changing ten to the power minus three tesla per second. तो it is neither uniform in space nor constant in time. Gradient का मतलब होता है पर यूनिट लेंथ। चलिए दोनों चीजें मिल गई। अब कह रहे हैं determine the induced E M F, sorry induced current, जबकि रेजिस्टेंस दिया है लूप का five milli ohm, four point five milli ohm, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिए क्या करेंगे, बहुत आसान है, बहुत आसान है। चलो पहले करंट कैसे निकलेगा, ई अपॉन are. तो पहले ई निकाल लो ना, टोटल ईएमएफ निकाल लो। क्या होगा E M F? D phi by D T. पहले हम लोग एक्स के रिस्पेक्ट में देखते हैं, ठीक है, या टाइम के रिस्पेक्ट में देख लेते हैं। चलो बी इंटू ए, हम लोग मैग्नीट्यूड ले रहे हैं, ठीक है ना, बी बाहर, सॉरी एरिया बाहर, dB by dt. Area क्या होगा, ये दे रखा है ट्वेल्व, तो twelve into ten power minus two का स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर है। डीबी बाई डीटी कितना दिया, dB by dt ten to the power minus three है, कितना है, टेन पावर माइनस थ्री है। तो ये पहला ईएमएफ आ जाएगा आप लोगों का, वो आएगा one point four four into ten to the power minus five volt, पहला आ गया। दूसरा एक और ईएमएफ निकलेगा फिर से, क्यों निकलेगा, क्योंकि आप लोगों का डिस्टेंस के अकॉर्डिंगली भी चेंज हो रहा है। तो अब डिस्टेंस से डिवाइड और मल्टीप्लाई कर दिया, थोड़ा ट्रिक देखना, डिस्टेंस से डिवाइड मल्टीप्लाई क्यों किया, dx by dt v बन जाएगा, d by d x b into a, यार ए को बाहर फेंक दो, db by dx, देख रहे हो बन गया। अब वेलोसिटी कितनी दे रखी है, एट सेंटीमीटर पर सेकेंड, तो बदल दो मीटर पर सेकेंड में। और एरिया क्या दे रखा है, area twelve into ten power minus two square, side का स्क्वायर। db by dx क्या दे रखा है, ten to the power minus one. अब इस पूरे को सॉल्व करो तो यहां से सेकंड वाले केस में भी ईएमएफ आ जाएगा। सेकंड वाले केस में भी आप पूरी कैलकुलेशन करेंगे, आप लोगों को मिल जाएगा eleven point five two ten power minus five volt के आसपास मिल जाएगा। ये दोनों ईएमएफ मिल गए। अब टोटल ईएमएफ क्या होगा, वो दोनों ईएमएफ जो होंगे E one plus E two, उनका सम होगा। तो टोटल ईएमएफ कितना बन गया, आप दोनों को ऐड कर लो, ग्यारह एक बारह, ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स, Twelve point nine six ten power minus five volt. ये आ गया टोटल ईएमएफ इंड्यूस। तो देयरफॉर करंट क्या आएगा, ईएमएफ आ गया twelve point nine six ten power minus five, और रेजिस्टेंस कितना दे रखा है बच्चों, resistance resistance four point five milli, milli मतलब टेन पावर माइनस थ्री। आप यहां से देख लो टोटल आपको करंट जो है वो मिल जाएगा, आप करंट आसानी से निकाल सकते हो। अच्छा ये डायरेक्शन भी निकालना हो, डायरेक्शन भी निकालना तो निकाल सकते हो यार। देखो <clears throat> magnetic field inward जा रही है, अरे जेड एक्सिस के रिस्पेक्ट में देखो ना, अब बॉडी जो है फील्ड से बाहर जा रहा है, फील्ड से बाहर जा रहा है, फील्ड है जेड एक्सिस पे, बॉडी फील्ड से बाहर जा रही है, तो डिक्रीजिंग हो गया। डिक्रीजिंग में पोलैरिटी क्या होती है, ऑपोजिट, ऑपोजिट, तो क्रॉस का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, डॉट, यानी इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, डायरेक्शन क्या हो जाएगी, डायरेक्शन हो जाएगी एंटी क्लॉक, एंटी क्लॉक। एक बार फिर समझा देता हूं, फिर से समझ लो, ध्यान देना। अगर आपके पास ध्यान से देखो तो ये फील्ड है, फील्ड जेड एक्सिस पे, उससे वो बाहर जा रही है, बाहर जा रही है मतलब एक्स एक्सिस से निकल रही है, एक्स एक्सिस के पैरेलली चली जा रही है, एक्स वाई प्लेन के पैरेलली चली जा रही है, बाहर चली जा रही है, यानी मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रही है। जब मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकलेगी तो जो भी इंड्यूस करंट बनेगा वो उसके रिस्पेक्ट में देखना पड़ेगा। तो यार मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रही है मतलब डिक्रीजिंग फील्ड या डिक्रीजिंग फ्लक्स, डिक्रीजिंग फील्ड या डिक्रीजिंग फ्लक्स में पोलैरिटी देख लो आप लोग, तो बहुत ही बेसिक है, ध्यान से देख लो। तो क्रॉस होगा तो क्रॉस होगा तो डिक्रीजिंग फ्लक्स और डिक्रीजिंग फील्ड में आ, अच्छा पॉजिटिव जेड पे था ना, तो क्रॉस तो होगा ही नहीं, डॉट होगा ये, पहली बात, क्योंकि पॉजिटिव जेड है ना, क्रॉस का मतलब तो नेगेटिव जेड हो गया। देखो ना ध्यान से देखो यार, क्रॉस का मतलब होता है इनवर्ड, तो जेड के इनवर्ड क्या होगा, जेड डैश यानी नेगेटिव जेड, तो ये डॉट रहेगा तभी तो पॉजिटिव जेड बनेगा, तो पॉजिटिव जेड पे ही तो था मैग्नेटिक फील्ड, तो जेड मतलब आउटवर्ड, और मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रही है, मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रही है मतलब पोलैरिटी जो होगी वो सेम आ जाएगी, क्योंकि डिक्रीजिंग फ्लक्स होने की वजह से, तो डॉट है तो इस पे भी डॉट, डॉट मतलब एंटी क्लॉकवाइज। क्लियर है? चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट, इस क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा सिक्स पॉइंट वन टू। अब आता है सिक्स पॉइंट वन थ्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको ध्यान रखेंगे। अब आता है सिक्स पॉइंट वन थ्री, जल्दी से सिक्स पॉइंट वन थ्री क्वेश्चन जो है उसके लिए हमें थोड़ा सा देखना पड़ेगा क्या दिया है क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन कह रहा है सिक्स पॉइंट वन थ्री में it is desired to measure the magnetic field of a loud speaker magnet by a flat search coil, यानी एक कॉइल दे रखा है उसके थ्रू एक मैग्नेट यानी लाउड स्पीकर मैग्नेट का ना हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखो। ये लाउड स्पीकर मैग्नेट सर्कुलर होते हैं, इसके अंदर ये कॉइल को पहले रखा गया है नॉर्मल उसके साथ, है ना, place normal with the coil, और एरिया ऑफ the coil दे रखा है, एरिया ऑफ the coil दे रखा है two into ten power minus four metre square, number of turn in the coil दे रखा है twenty five. It is position normal with the direction of field पहले शुरुआत में, and then quickly taken out, यानी दोबारा से इसको बाहर निकाला गया, निकाल के उसको नाइंटी डिग्री का टर्न दे दिया गया और फिर से प्लेस कर दिया गया, यानी लाइक this.
देखो नाइंटी डिग्री का टर्न हुआ ना पूरा का पूरा, और अब वो चेंज करके पोजीशन आ गई है। ध्यान से देखो, नाइंटी डिग्री का टर्न दे दिया है कंप्लीटली, यानी पैरेलल टू the field हो गई अब, पहले परपेंडिकुलर टू the थी। अच्छा, इस दौरान जब आप फील्ड से बाहर निकालोगे, फील्ड में दोबारा डालोगे तो फ्लक्स चेंज होगा, फ्लक्स चेंज होगा तो इंड्यूस्ड ई एम एफ आएगा, इंड्यूस्ड ई एम एफ आएगा तो इंड्यूस्ड चार्ज भी आएगा। तो कितना दे रखा है induced charge, seven point five milli coulomb, और जो कॉइल है उसका टोटल रेजिस्टेंस दे रखा है ज़ीरो पॉइंट फाइव ओम। तो आप लोगों को बताना है कि यार ये जो ये जो पावरफुल लाउड स्पीकर मैग्नेट है उसका मैग्नेटिक फील्ड कितना है, मैग्नेटिक फील्ड कितना है। तो बहुत ही सिंपल है यार, ऐसे देखो, ऐसे देखना, आई का formula E by R, E क्या होता है, delta phi by delta T upon R तो होता ही है, और आई क्या होता है, delta Q by delta T होता है। डेल्टा टी डेल्टा टी काट दो तो इंड्यूस चार्ज कितना आ गया, one by R into delta phi. यही लगाना है, यही लगाना है। तो चलो डेल्टा क्यू क्या आ गया, delta phi upon R. Delta phi क्या होगा, flux final flux initial upon resistance, है ना। अब डेल्टा क्यू हमें दे ही रखा है, फ्लक्स क्या होता है एन बी ए, तो एन बी ए बाहर, एक बार कॉस जीरो डिग्री, एक बार कॉस नाइंटी डिग्री। अच्छा फाइनल वाला देखो जीरो डिग्री है, इनिशियल वाला नाइंटी डिग्री है, cos ninety zero cos zero one. क्यों, देखो ना यार थीटा यहां पर क्या होगा, यहाँ नाइंटी डिग्री होगा, यहां पर क्या होगा पैरेलल हो गया तो जीरो डिग्री हो गया, है ना, अपॉन are. यहां से मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, cos zero one cos ninety zero, तो ये पूरा खत्म हो गया, ये पूरा ही खत्म हो गया, तो बी चाहिए हमें, तो delta Q into R upon N A, है ना। ध्यान से देखो बी को इधर रखा और बाकी सबको दूसरी साइड लेके चल गए। डेल्टा क्यू क्या है, seven point five ten power minus three, R कितना है zero point five ohm, upon number of turns कितने ट्वेंटी फाइव, एरिया कितना दे रखा है two into ten power minus four. यहां से आप सॉल्व कर लीजिए, जो मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा लगभग zero point seven five tesla आएगा। यही है कॉन्सेप्ट, बहुत ही सिंपल है, ध्यान से देख लीजिए, है ना। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे चलते हैं, ध्यान से देखते हैं फोर्टीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये समझ में आ गया होगा। पहले नॉर्मल रखा था, बाद में नब्बे डिग्री का टर्न दे दिया गया तो जीरो पे आ गया। अब उसके बाद चेंज इन फ्लक्स ने सॉरी चेंज इन चार्ज निकाला, change in flux upon resistance और सॉल्व कर दिया। तो देख लीजिए बहुत ही आसान है, ये कॉन्सेप्ट के साथ समझाया। अगला क्वेश्चन देखते हैं सिक्स पॉइंट वन फोर, ध्यान से फटाफट। सिक्स पॉइंट वन फोर में काफी सारे पार्ट हैं तो जल्दी जल्दी देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स पॉइंट फोर में बहुत सारे पार्ट हैं और काफी बार ये पेपर में आया आया है, है ना, लेकिन पूरा नहीं, थोड़े थोड़े सेक्शन में पूछा गया है। कह रहे कि एक मैग्नेट दिया है, ये रहा मैग्नेट यू शेप ऐसे, इस मैग्नेट के अंदर दो रेल लगा रखे हैं, रेल मतलब ऐसे ट्रैक सा बना रखा है, रेल का ट्रैक सा बना रखा है, और इस पे ना एक रॉड रखा है, ये रॉड है, रॉड है पी क्यू और रेल का नेमिंग है ए बी, कोई बात नहीं नेमिंग से। अच्छा, इसके साथ हमने लगा रखा है की, और यहां एक गैल्वेनोमीटर लगा रखा है सारी कुछ चीजें देखने के लिए है कि ये सब कुछ दिया। अच्छा, इसमें ना पोजीशन समझो, पोजीशन ध्यान से समझना। ये रेल है ए बी, ऐसे समझो, ऐसे रेल है, ठीक है, ये रेल है। अब उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड और पीक्यू रॉड के बारे में बताता हूं। रेल मान लो एक्स एक्सिस पे, ये क्या है, एक्स एक्सिस। रॉड ऐसे रखा हुआ है, तो रॉड क्या हो गया, रॉड को ध्यान से देखो, रॉड ऐसे रखा है पीक्यू, तो रॉड पीक्यू ये रॉड है, रॉड हो गया वाई एक्सिस या जेड एक्सिस ले लो, जेड एक्सिस। और मैग्नेटिक फील्ड ऊपर से है, यानी कि ये हुआ Y axis, magnetic field Y axis, rail X axis, rod Z axis, तीनों म्यूचुअली क्या हो गए, परपेंडिकुलर। ध्यान से देखो, A B rail parallel to X axis, rod P Q Z axis, magnetic field ऊपर से नीचे वाई एक्सिस, तीनों क्या हो गए, म्यूचुअली परपेंडिकुलर। चलिए बढ़िया है, अच्छा है। अब क्या क्या दिया हुआ है फटाफट देख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। रॉड जो है ना, लेंथ पी क्यू का, रॉड का वो दे रखी है हमें, लेंथ पी क्यू रॉड का वो है पंद्रह सेंटीमीटर। मैग्नेटिक फील्ड जो दे रखी है जीरो पॉइंट फाइव टेस्ला, और जो रेजिस्टेंस है रॉड का वो है nine milli henry, sorry milli ohm sorry. अब हमने क्या किया, पहले पार्ट में पहला पार्ट पूछा गया है, ये तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर आप लोगों को समझा दिया। अब पूछा गया कि की को क्लोज किया गया, पहले पार्ट में की को क्लोज किया गया और रॉड को मूव किया गया किधर, आगे की तरफ ट्वेल्व सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से। तो बताओ इंड्यूस्ड ई एम एफ क्या होगा। तो इंड्यूस्ड ई एम एफ क्या होता है, बी एल वी, बी दिया हुआ है, लेंथ कितनी है पंद्रह सेंटीमीटर, मीटर में बदल दो, और वेलोसिटी है twelve centimetre per second, minus two कर दो, है ना। तो आप ध्यान से देखोगे तो यहां से आप लोगों को जो भी मिल जाएगा वो आंसर निकाल सकते हो, वो है नाइन मिली वोल्ट, यानी नाइन टेन पर माइनस थ्री। ये आ गया इंड्यूस्ड ई एम एफ। अब डायरेक्शन देखो यार, जब भी मैंने कहा इंड्यूस्ड करंट या इंड्यूस्ड ई एम एफ निकालना तो Fleming right hand rule use करना, लेफ्ट हैंड मत करना। कहीं यूज किया भी होगा लेफ्ट हैंड तो गलत किया है। ध्यान से देखना, राइट हैंड रूल यूज करना है, ध्यान से। ऊपर से नीचे की तरफ मैग्नेटिक फील्ड है, ये रहा मैग्नेटिक फील्ड, ऊपर से नीचे मैग्नेटिक फील्ड है, ऊपर नॉर्थ है नीचे साउथ है, मैग्नेटिक फील्ड ऊपर से नीचे है। तो ये देखो मैग्नेटिक फील्ड ये हो गया ऊपर से नीचे, थंब डायरेक्शन ऑफ फोर्स को दिखाएगा, जिधर की तरफ वेलोसिटी उधर ही फोर्स होगा, ये रहा। तो आप देखो ये वाला जो फिंगर है, ये वाला जो करंट इंड्यूस करंट का फिंगर है बाहर से अंदर की तरफ जा रहा है, मतलब बाहर से अंदर मतलब क्या, Q से P की तरफ, Q से P की तरफ, तो Q से P की तरफ, Q से P की तरफ इंड्यूस करंट जाएगा, यानी कि इंड्यूस करंट किधर होगा, इंड्यूस करंट होगा Q to P by Fleming right hand rule. यानी देखा जाए तो Q होगा हायर पोटेंशियल पे यानी पॉजिटिव, और P होगा लोअर पोटेंशियल पे यानी कि नेगेटिव। याद रखिए Fleming right hand rule use करना है, लेफ्ट हैंड मत कर देना बच्चों, नहीं तो गलत हो जाएगा, पूरा गलत हो जाएगा। बहुत ही बेसिक सी बात बता रहा हूं, इसलिए ध्यान रखना है ना। अब देखो ध्यान से बी पार्ट, इसका बी पार्ट कहा है कि आपके पास is there an excess charge buildup at the end of the rods when key is closed and what is if key is closed. ठीक है, की को ओपन और की को क्लोज करेंगे तो क्या कोई एक्सेस चार्ज बिल्डअप होगा? तो आंसर होगा हाँ होगा। क्यों? क्योंकि यार आप की को ओपन या क्लोज करो, रॉड को तो मूव कर रहे हो ना, रॉड को मूव कर रहे हो तो फ्लक्स चेंज होगा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड बदल रहा है। की के ओपन क्लोज करने से थोड़ी ना फ्लक्स चेंज होता है, फ्लक्स चेंज तो मैग्नेटिक फील्ड में मूवमेंट की वजह से होता है। तो फ्लक्स चेंज करोगे तो इंड्यूस्ड ई एम एफ आएगा, और वो अलग बात है मेजरमेंट नहीं कर पाएंगे हम उसको, लेकिन याद रखिए जब ओपन की है, ओपन की है, yes there will be induced charge. क्यों होगा? क्योंकि यार फ्लक्स तो चेंज हो रहा है ना, लेकिन यही अगर क्लोज की होगा तो it will continuously flow, यानी कि आएगा तो सही लेकिन फ्लो भी कर जाएगा। क्यों? क्योंकि सर्किट कंप्लीट रहेगा। लेकिन जब सर्किट ओपन रखोगे तो वहां पर फ्लो नहीं करेगा क्योंकि सर्किट कंप्लीट नहीं है ना। ये चीज ध्यान रखना, सर्किट कंप्लीट होगा तो फ्लो भी कर जाएगा और सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तो फ्लो नहीं करेगा, ये चीज ध्यान रखना। अब आते हैं इसके सी पार्ट पे। इसका सी पार्ट कहता है with key open and the rod moving uniformly there is no net force on the electron in the rod P Q even though they will experience the magnetic force. ठीक है ना, यानी मैग्नेटिक फोर्स रॉड पे काम कर रहा है लेकिन उसके बावजूद भी नेट फोर्स जीरो है। ऐसा कब कब हो सकता है? ऐसा तब हो सकता है net force only be zero when equal and opposite amount of electric force acting on the rod. यानी कि रॉड पे जितना मैग्नेटिक फोर्स है उतना ही इक्वल अमाउंट में इलेक्ट्रिक फोर्स भी काम कर जाए और एक दूसरे के ऑपोजिट हो तो नेट कैंसिल हो जाता है। That is also called net Lorentz force zero. Lorentz force zero, Lorentz force यानी कि इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फोर्स का सम होता है। तो याद रखिए कहीं पे अगर मैग्नेटिक फोर्स काम कर रहा है और स्टिल नेट फोर्स जीरो है तो तभी हो सकता है जब उतना ही अमाउंट में इलेक्ट्रिक फोर्स भी इक्वल बट ऑपोजिट अमाउंट में काम कर जाए। देखिए इसका डी पार्ट देखते हैं, ध्यान दीजिएगा डी पार्ट, इसका इसका डी पार्ट, इसका ई पार्ट और इसका एफ पार्ट। डी पार्ट में देखो कह रहा है कि what is the retarding force if the key is closed. तो फोर्स का फॉर्मूला लगाना है यार, बी I L है ना, फोर्स का फॉर्मूला लगा दो B I L magnetic field, हाँ ठीक है। तो देखिए ध्यान दीजिए B I L magnetic field कितना दे रखा है, मैग्नेटिक फील्ड आप लोगों ने निकाल दे रखा है, हाँ दे रखा है ये जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है ना। और आई क्या होगा, आई को लिख दो ई बाई are into में एल, ठीक है ना। ई की वैल्यू ये रही, आर की वैल्यू भी दे रखी है नाइन, नाइन मिली ओम, तो नाइन बाई नाइन यानी वन हो गया, तो zero point five into one. और लेंथ ऑफ the rod कितना है, लेंथ ऑफ the rod आप लोगों को दिया हुआ था, लेंथ ऑफ the rod था पंद्रह सेंटीमीटर, तो पंद्रह इंटू दस की पावर माइनस दो। आप यहां से निकाल लो, ये हो जाएगा seventy five, seven point five ten power minus two newton. Solve कर लो। उसके बाद कह रहा है कितना पावर डिलीवर होगा और कितना पावर, मतलब मूव करने के लिए कितना पावर जरूरी होगा ई पार्ट में, कितना पावर रिक्वायर्ड है मूव करने के लिए। तो पावर रिक्वायर्ड कैसे निकालोगे, पावर रिक्वायर्ड, पावर रिक्वायर्ड क्या होता है, पावर क्या होगा यार, फोर्स लगाओगे ना आप, वर्क डन करोगे ना, वर्क डन करोगे तो वर्क डन अपॉन टाइम, और वर्क डन क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, है ना, और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम क्या होता है, वेलोसिटी, तो फोर्स इंटू वेलोसिटी। तो पावर रिक्वायर्ड क्या होगा, पावर रिक्वायर्ड होगा जितना फोर्स आप लगा रहे हो, जो कि ये रही seven point five ten power minus two, और वेलोसिटी बारह सेंटीमीटर है तो टेन पावर माइनस टू, ये हो गया इतना वॉट. और अगर इसी क्वेश्चन में पूछ दे पावर लॉस बताओ, तो पावर लॉस निकालने के लिए आई स्क्वायर are लगा दो। पावर लॉस निकालने के लिए याद रखना आई स्क्वायर are लगा दो या फिर ई स्क्वायर बाई are लगा दो। ई दे रखा है, हाँ दे रखा है, और इवन are भी दे रखा है, तो nine into ten power minus three watt का पावर लॉस होगा, है ना। एक पार्ट कट जाएगा, एक पार्ट बच जाएगा। उसके बाद कह रहा है पावर जो लॉस हुआ वो कहां से आया, तो जो भी एक्सटर्नल एजेंसी थी जो मूवमेंट के लिए, वही तो पावर लॉस, उसी की वजह से तो पावर लॉस आएगा, क्योंकि जितना पावर जनरेट होगा, जितना पावर रिक्वायर्ड जो होगा, यानी मूवमेंट के लिए जितना पावर जनरेट करोगे वही पावर लॉस के फॉर्म में जाएगा, हीट के फॉर्म में जाएगा। ये चीज ध्यान रखना। चलो तो ये आपके पास पॉइंट है। अच्छा अगर इसी क्वेश्चन में कह दे कि जो डायरेक्शन परपेंडिकुलर के बजाय पैरेलल कर दे, तो बताओ अब इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा, है ना। कह दे आखिरी पार्ट जी पार्ट वही है, जी पार्ट वही है कि what is the induced E M F if the rod, moving rod and the field is parallel instead of perpendicular, या पैरेलल हो जाए, फील्ड के परपेंडिकुलर के बजाय पैरेलल हो जाए। या तो देखो अगर मान लीजिए आपके पास इंड्यूस्ड ईएमएफ की बात करो तो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है B L V sine theta, एक तरीके से देखा जाए तो लेंथ ऑफ the rod और मैग्नेटिक फील्ड अगर एक दूसरे के पैरेलल हो गए तो थीटा हो गया जीरो डिग्री, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ बनेगा ही नहीं, और जब इंड्यूस्ड ईएमएफ नहीं बनेगा तो डायरेक्शन भी नहीं होगी कुछ भी। क्लियर हो गया, बहुत ही आसान था। चलिए सिक्स पॉइंट वन फाइव देखते हैं। B L V sine theta याद रखना, ये बहुत ही रेयरली फॉर्मूला यूज होता है, लेकिन आप जीरो यहां पर बन जाएगा। नेक्स्ट देखिए six point one five question number six point one five, फटाफट जल्दी देखते हैं।
इस क्वेश्चन में काफी सारे पार्ट थे तो इसको ध्यान से देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि, और इसमें फ्लेमिंग राइट हैंड रूल ही यूज करना बच्चों, लेफ्ट गलती से भी अप्लाई किया तो गलत हो जाएगा। तो आओ question number six point one five देखते हैं जल्दी से, है ना, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, इसको भी देख लेते हैं। एक एयर कोर्ड सोलेनॉइड है जिसकी लेंथ दे रखी है, कितनी लेंथ दे रखी है सोलेनॉइड की, थर्टी सेंटीमीटर की लेंथ दे रखी है, चलो मीटर में बदल लेंगे। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है पच्चीस सेंटीमीटर, कोई बात नहीं इसको भी चेंज कर लेंगे। नंबर ऑफ टर्न दे रखा है पाँच सौ और करंट भी दे रखा है कितना, टू पॉइंट फाइव एम्पियर, ठीक है ना। आपका है क्या रहा है, कह रहे हैं the current is suddenly switch off, अचानक से स्विच ऑफ कर दिया with in a brief time, यानी डेल्टा टी दे रखा है ten power minus three second में चेंज किया गया है ये सब कुछ। How much is the average back E M F, back E M F को इंड्यूस्ड ईएमएफ बी कहते हैं, between the ends of the switch, है ना, कितना बैक ईएमएफ यानी इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा होगा ये पता करना है। चलो देखो कैसे पता करेंगे, इंड्यूस्ड ईएमएफ कैसे पता करते हैं, minus d phi by d t, या मैग्नीट्यूड लोगे तो d phi by d t खत्म, d by d t, flux क्या होता है, magnetic field into area, magnetic field solenoid है तो क्या हो जाएगा म्यू नॉट एन आई, है ना, ध्यान से देखो म्यू नॉट एन आई, है ना। तो ध्यान से देख लो, फ्लक्स का फॉर्मूला आपका होता है, फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, एनबीए, एनबीए, ठीक है। तो लगाओ अब इसमें, तो फ्लक्स कितना हो जाएगा, एन बी यानी mu naught N I into A, तो फ्लक्स हो जाएगा म्यू नॉट कैपिटल एन का square I A upon L. ध्यान से देख लो क्यों हुआ ये, क्योंकि स्मॉल एन होता है, कैपिटल एन बाई एल होता है, ध्यान दीजिएगा। तो अब देखो यार यहाँ पर फ्लक्स तो डी फाई था ना, अब लगा दो सीधे सीधे यही वाला फ्लक्स लगा दो, तो हो जाएगा म्यू नॉट बाहर, एन स्क्वायर बाहर, ए बाहर, एल बाहर, और D I by D T अंदर बच जाएगा, बाकी सब बाहर आ जाएंगे, है ना। Mu naught N square A L बाहर और D I by D T अंदर रह जाएंगे। तो म्यू नॉट की वैल्यू पता है four pi ten power minus seven. Number of turn कितना दे रखा है पांच सौ, ये पॉइंट याद रखना, नंबर ऑफ टर्न है पांच सौ, एरिया कितना है पच्चीस इंटू दस की पावर माइनस चार, लेंथ कितनी है तीस इंटू दस की पावर माइनस दो, ये आ गया। अब डेल्टा आई कितना दे रखा है यार, करंट का चेंज कितना दे रखा है, करंट दे रखा है टू पॉइंट फाइव, तो बाद में जब मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकालोगे, स्विच ऑफ कर दोगे तो दूसरा करंट हो जाएगा जीरो, स्विच ऑफ करोगे तो, और टाइम कितना दे रखा है टेन पावर माइनस थ्री। अब इस पूरे को सॉल्व कर दो, इंड्यूस्ड ईएमएफ आप लोगों को मिल जाएगा लगभग six point five four volt के आसपास। ये पूरी कैलकुलेशन कर दो ये, ये पॉइंट याद रखना, फ्लक्स होता है म्यू नॉट एन आई और सॉरी मैग्नेटिक फील्ड सोलेनॉइड का म्यू नॉट एन आई, फ्लक्स होता है एन बी ए। अब लगा दो, वहां से फ्लक्स निकालो और इस फॉर्मूले में अप्लाई कर दो, इससे आपका <laughs> इंड्यूस्ड ई एम एफ आ जाएगा, बहुत ही आसानी से आ जाएगा, बहुत ही आसानी से। चलिए question number six point one six देखते हैं जल्दी से बच्चों, फटाफट। Question number six point one six, इसको समझ गए होंगे आप लोग। Question number six point one six कह रहा है कि एक वायर दिया है, लॉन्ग स्ट्रेट वायर, और एक लूप दिया है, स्क्वायर लूप, ठीक है ना, उसके बीच में म्यूचुअल इंडक्शन निकालना है। सिक्स पॉइंट वन सिक्स काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये एक स्ट्रेट वायर है जिसमें I current है और यहां पर एक स्क्वायर लूप है जिसकी ये साइड है ए, स्क्वायर है, तो यहां पर एक छोटा सा एलिमेंट्री पार्ट सेलेक्ट कर लो पहले, म्यूचुअल इंडक्शन निकालना है। ये आर है तो ये वाला सेक्शन क्या हो जाएगा, डेल्टा आर। यहां से यहां तक का डिस्टेंस एक्स दे रखा है तो पूरा डिस्टेंस कितना हो जाएगा, एक्स प्लस ए। कह रहा है कि इस प्रोसीजर में जो म्यूचुअल इंडक्शन बनेगा वो निकाल के दिखाओ, और बाद में कह रहा है कि इसको ना we velocity से मूव कर रहे हैं तो इंड्यूस्ड ई एम एफ भी क्या होगा वो भी बताओ। तो वो तो बात की बात है, पहले हम फ्लक्स देखते हैं। <laughs> फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, एम आई म्यूचुअल इंडक्शन में। छोटा सा एलिमेंट्री पार्ट पे अगर कोई फ्लक्स निकालना चाहे तो क्या होगा, बी इंटू छोटा सा एरिया, यार स्ट्रिप का एरिया क्या होगा, A into D R. Total flux कहां से, एक्स से लेके चलेगा और एक्स प्लस ए तक जाएगा, क्योंकि एलिमेंट्री पार्ट हम लेंथ के अकॉर्डिंग ले रहे हैं। मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेट वायर का होता है, लॉन्ग स्ट्रेट वायर का mu naught I upon two pi R, long straight wire का ये होता है according to Biot Savart law. ध्यान से देखो, mu naught I A upon two pi बाहर आ जाएगा, एक्स से लेके एक्स प्लस ए तक one upon R D R, integrate कर दो आप, mu naught I A upon two pi integration करोगे एल एन आर आ जाएगा एक्स से लेके एक्स प्लस ए तक। अब लिमिट लगा दो तो फ्लक्स कितना बन जाएगा, mu naught I A upon two pi, upper limit x plus a, lower limit x, बीच में माइनस साइन आएगा तो डिवाइड में चला जाएगा, x plus a upon x, तो फ्लक्स कितना आ गया, mu naught I A upon two pi L N one plus a by x. ये दूसरी इक्वेशन बन गई बच्चों, ध्यान से देखो, ये दूसरी, ये पहली और दूसरी दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर दो तो म्यूचुअल इंडक्शन आ जाएगा, आई से आई कट जाएगा, mu naught A upon two pi L N one plus a by x. ये आपका ए पार्ट है जिसमें म्यूचुअल इंडक्शन निकालना है, जो कि आएगा mu naught I A mutual induction mu naught A, ठीक है ना, upon two pi L N one plus x. अब कह रहा है कि बी पार्ट में इंड्यूस्ड ई एम एफ बताओ। इंड्यूस्ड ई एम एफ क्या होता है, d phi by d t, d by d t. Flux क्या है बच्चों, ये रहा flux, mu naught I A upon two pi L N one plus a by x. इसको डिफरेंशिएट मार दो, सीधे सीधे डिफरेंशिएट कर दो, ठीक है ना, बहुत ही सिंपल है, डिफरेंशिएट कर दो इसको, इसका मैग्नीट्यूड निकाल रहे हैं हम लोग, क्या हो जाएगा, mu naught I A upon two pi बाहर, ठीक है ना। और अगर माइनस साइन लेना है तो माइनस साइन ले लो यहाँ पे, ठीक है ना, माइनस साइन ले लो यहाँ पे। अब डिफरेंशिएट करोगे बच्चों, ध्यान से देखना, ये बाहर हो गया, एल एन का क्या होगा, one one upon one plus a by x, और फिर इसका करो chain rule, zero minus a upon x square, और x का करेंगे तो dx by D T. ये आप डिफरेंशिएशन कर रहे हो, बहुत सिंपल है। अब यार ईएमएफ क्या बन जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और dx by D T v बन जाएगा, dx by D T क्या बन जाएगा, वेलोसिटी बन जाएगा। तो आप आसानी से इसको क्या लिख सकते हो, म्यू नॉट आई ए, ठीक है ना, mu naught I A upon two pi, और ये हो जाएगा x upon x plus a, ये हो जाएगा a upon x square into velocity. इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेना, ये से इंड्यूस्ड ईएमएफ आ जाएगा। और इसी क्वेश्चन में क्या कहा है इन्होंने कि वेलोसिटी दे दिया, वेलोसिटी दे दिया इन लोगों ने टेन मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना, x की वैल्यू दे दी zero point two metre, side दे दिया जीरो पॉइंट वन मीटर, और करंट दे दिया फिफ्टी एम्पियर। अब बताओ इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा। यार देखो आई की वैल्यू यहां लगाओ, ए ए ए स्क्वायर बन जाएगा, वो तो बात की बात है, एक एक्स एक्स कट भी जाएगा, एक्स भी दिया है ए भी दिया है, एक्स भी दिया है ए भी दिया है, आई भी दिया है आई भी दिया है, वेलोसिटी भी, सब कुछ गिवन है। इसमें आप पुट कर दोगे आप लोगों को इंड्यूस्ड ईएमएफ वैल्यू के टर्म में भी आ जाएगा और एक्सप्रेशन के टर्म में भी आ गया है। बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे डिफरेंशिएशन पे थोड़ा फोकस कर लेना, इसको ध्यान से देख लेना। आखिरी क्वेश्चन आ रहा है, लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का, question number seventeen, last question देखते हैं फटाफट जल्दी से। यार एक ना लीनियर चार्ज डेंसिटी दे रखी है लैम्डा, ठीक है ना, और वो पूरी चार्ज डेंसिटी जो है वो एक व्हील के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है, और व्हील में जिस पोर्शन तक डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है वहां तक का रेडियस कितना है, ए है, और पूरे व्हील का रेडियस कितना दे रखा है, आर दे रखा है, ठीक है ना। और नॉन कंडक्टिंग स्पोक्स हैं, यानी जो तीन स्पोक्स दिख रहे हैं इसमें कोई कंडक्टिंग यानी चार्ज एबिलिटी वगैरह नहीं है, और फ्रिक्शन भी यहाँ नहीं है, और व्हील रोटेट कर रहा है, और व्हील की रोटेशनल यानी एंगुलर स्पीड निकालनी है, है ना। और मैग्नेटिक फील्ड कहां प्रेजेंट है, मैग्नेटिक फील्ड बस ए तक प्रेजेंट है। ध्यान से देखो, मैग्नेटिक फील्ड ये रही, प्रेजेंट क्या है, बी not के कैप, मतलब नेगेटिव जेड एक्सिस पे प्रेजेंट है मैग्नेटिक फील्ड। नेगेटिव जेड मतलब अंदर की तरफ, नेगेटिव जेड मतलब ये एक्स वाई प्लेन हो गया, नेगेटिव जेड मतलब अंदर की तरफ, इसीलिए क्रॉस दिखा रखा है। कहां तक प्रेजेंट है, लेस देन या इक्वल टू ए तक प्रेजेंट है, उसके बाद फिर अदरवाइज मैग्नेटिक फील्ड गायब है, यानी जीरो हो गई है। तो आप लोगों को बताना क्या है कि एंगुलर स्पीड या एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी जब हम सडनली इसको स्विच ऑफ कर दें, यानी कि इलेक्ट्रिकल सप्लाई पे ये चल रहा है व्हील, सिंपल है, जैसे इलेक्ट्रिक ट्रेन वगैरह में होता है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इसको करना।
देखो यार, आप लोगों को इंड्यूस्ड ईएमएफ तो पता ही होगा सबको, minus d phi by d t होता है, सबको पता है इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है। अच्छा, और जब आप इलेक्ट्रिकल वर्क डन निकालते हो तो आप लोगों को पता है ना V is equal to होता है W by Q। V को हम लोग ईएमएफ भी तो लिख सकते हैं, तो W यानी एनर्जी क्या होगी, एनर्जी या वर्क डन क्या होगा, वर्क डन हो जाएगा Q into E। E यहां पोटेंशियल है, E यहां क्या है, पोटेंशियल है। अच्छा बच्चों, पोटेंशियल V जो होता है, पोटेंशियल जो होता है E, वो होता है, पोटेंशियल होता है electric field, V is equal to E R होता है ना, V is equal to electric field into में R, V V या E एक ही बात है, स्मॉल v जो है वो E के बराबर है, और E ये वाला क्या है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड, इसीलिए मैंने थोड़ा सा दोनों में डिफरेंस रखा है। अच्छा, तो V is equal to क्या होता है, पोटेंशियल is equal to क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू में डिस्टेंस। कहां तक प्रेजेंट है भाई, टू पाई ए तक। कहां तक प्रेजेंट है, टू पाई ए तक प्रेजेंट है, इसीलिए टू पाई ए मैंने लिया है, है ना, टू पाई ए तभी लिया है। तो देयरफॉर यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या निकल जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड देखो, क्यू क्यू काट दो, E upon two pi A। E यहां पर ये क्या है, पोटेंशियल है, बार बार लिख रहा हूं, और ये क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड है। अच्छा, ये आ गया इलेक्ट्रिक फील्ड। अब आप लोगों को पता होना चाहिए ना कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होता है, इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है minus d phi by d t. क्या होता है, minus d phi by d t. तो E की जगह पे अगर मैं ये ये चीज लगाऊं E की जगह पे, तो कितना हो जाएगा, आप ध्यान से देखो, ये हो जाएगा वन और टू से, इसको टू कह दूं तो from one and two, from one and two compare करो क्या आ जाएगा, वन एंड टू को कंपेयर करो तो आ जाएगा minus E is equal to one upon two pi A minus d phi by d t. ध्यान से देखो, ये स्मॉल ई की जगह पे minus d phi by d t आ जाएगा, ध्यान से देख लो, ध्यान से देख लो यहां तक। अब मैग्नेटिक फील्ड क्या, फ्लक्स क्या होता है, magnetic field into area, circular है तो एरिया क्या होगा, पाई ए स्क्वायर। लगाओ यहां पर one upon two pi A minus बाहर ले लो, d by d t magnetic field into area. ध्यान से देखो, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, पाई से पाई आपका कैंसिल हो जाएगा, ए बाई टू बाहर आ जाएगा, तो ए बाई टू ठीक है ना, माइनस में dB by D T. देखो पाई से पाई कट गया, एक ए से कट गया, तो एक ए तो बाहर आ जाएगा, तो ये आ गई इलेक्ट्रिक फील्ड जो कि वहां प्रेजेंट हो रही होगी due to the magnetic field. Obviously motion होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो बनेगी। अब ध्यान दीजिए, लीनियर चार्ज डेंसिटी क्या होता है, सिंस एल सी डी याद होगा ना, लीनियर चार्ज डेंसिटी लैम्डा जिसको कहते हैं, होता है चार्ज इनटू लेंथ। लेंथ कितनी है, टू पाई ए, लेंथ कितनी है, टू पाई ए, इसको स्मॉल वन कर दो, तो ये लैम्डा यानी लीनियर चार्ज डेंसिटी आ गया। अब क्वेश्चन वाला पार्ट में मिटा रहा हूं, ध्यान से देखना आगे का सोल्यूशन इसका।
है ना। ध्यान देना, पोटेंशियल क्या होता है, work done per unit charge. E क्या होता है, माइनस का डी फाई बाई डी, ये तो हम यूज कर ही रहे हैं, यहीं से तो चालू किया था। तो ध्यान दीजिए, तो अब लेमडा की वैल्यू हमें मिल गई। अब आप लोगों को पता है कि जब मूव कर रहे हो तो फोर्स तो जनरेट होगा, तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, क्यू ई। क्यू क्या होगा, चार्ज क्या होगा, चार्ज होगा लेमडा अपॉन टू पाई होगा। ध्यान से देखो, चार्ज क्या होगा, लेमडा अपॉन टू पाई। ओहो गलत लिख दिया, लेमडा होता है charge upon two pi, charge per unit length. तो चार्ज कितना हो जाएगा, lambda into two pi, sorry बच्चों, लेमडा इंटू टू पाई है। और इलेक्ट्रिक फील्ड कितना निकाला हुआ है ऑलरेडी हमने, minus A by two dB by D T.
ध्यान से देखो, ये हमने निकाला हुआ है minus dB by
D T. तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, minus lambda two pi, two से टू काट दो, टू से टू काट दो, pi A square dB by D T. ये रही इक्वेशन नंबर फोर। यहां तक आ गया फोर्स। अब यार मोशन है, मोशन है तो टेंजेंशियली फोर्स तो बन रहा होगा, फोर्स तो बनेगा तभी तो होगा। अब एक फोर्स और होता है, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एम ए, है ना, external force, F is equal to क्या होता है, एम ए, और ए क्या होता है, dV by D T. V क्या होता है, v का फॉर्मूला याद है ना, आर ओमेगा, जरूर याद होगा, आर ओमेगा कितना हो जाएगा, F is equal to M R बाहर d omega by D T. ये आपकी इक्वेशन नंबर फाइव आ गई। ये रोटेशनल फोर्स जो बन रहा होगा और ये जिसकी वजह से वो फोर्स पैदा हो रहा है, यानी कि ये वो फोर्स है जिसकी वजह से मोशन आ रहा है, और मोशन आ रहा है तो मैकेनिकल फोर्स तो होगा, मैकेनिकल फोर्स ये रहा, और इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो फोर्स पैदा हुआ ये हुआ। अब यार जितना मैग्नेटिक फील्ड या इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होगा उसकी वजह से जो मोशन होगी व्हील के अंदर, उससे एम ए तो बनेगा ही बनेगा। अब इस फोर्स और इस फोर्स को दोनों को कंपेयर कर देते हैं और फाइनल आंसर आ जाएगा। ध्यान से देख लो, यहां तक समझ में आ रहा होगा, है ना। फाइनल आंसर निकालते हैं इसका जल्दी से फटाफट। जरूर इस क्वेश्चन को ढंग से देख लीजिएगा, काफी ज्यादा चीजें यूज कर ली हैं मैंने, क्योंकि बहुत सारी चीजें यूज करी हैं, है ना। तो दोनों को अगर मैं कंपेयर कर दूं, from five and four, from four and five compare कर दूं, तो M R d omega by D T is equal to minus lambda pi A square dB by D T,
ये आ जाएगा। अब इसमें आपने करना क्या है, ओमेगा को एक साइड रखना, बाकी सबको दूसरी साइड ले जाना है। तो डी ओमेगा को एक साइड रख लो, बाकी सबको दूसरी, डी टी डी टी कट जाएगा,
lambda pi A square upon M R D T,
है ना, ये आ जाएगा।
कैपिटल एम लिख लो, स्मॉल एम लिख लो, वो तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि व्हील का टोटल मास लेना हमने। टोटल ओमेगा क्या हो जाएगा, pi lambda A square M R,
और डीबी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ध्यान से देख लो, इंटीग्रेट किया है मैंने, इंटीग्रेट बोथ साइड, इंटीग्रेट करने के बाद अब ओमेगा की वैल्यू ये निकल गई। ध्यान से देखो, अच्छा, क्वेश्चन में ना मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ था बच्चों, क्वेश्चन में मैग्नेटिक फील्ड क्या दिया हुआ था?
मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ था minus B naught k cap, है ना, ये दिया हुआ था।
तो ओमेगा कितना आ जाएगा? ओमेगा आ जाएगा माइनस पाई, अगर वेक्टर फॉर्म में ले रहे हो तो
lambda pi a square upon m r और minus B naught k cap,
है ना, minus B naught k cap. तो यहां से जो भी निकलेगा वही आपका ओमेगा यानी एंगुलर वेलोसिटी है। तो बच्चों इस तरीके से टोटल सारे क्वेश्चन जो हैं इसके खत्म होते हैं NCERT CHAPTER 6 के, ठीक है। इस चैनल पे लगातार जुड़े रहें, लगातार देखते रहें, टॉपिक आते रहेंगे, एनसीईआरटी क्वेश्चन आते रहेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे, बाय बाय बच्चों।